मिस्टर स्किनी लेग्स पेपा अपने गुडियों के घर से खेल रही है जॉज भी खेल रहा है पेपा गुडियों के परिवार के लिए चाय पाटी कर रही है देखो जॉज मैं हूँ ममी और डाड़ी और तुम बच्चे बन जाओ बच्चो चाय का वक्त हो गया है अपने अपने हाथ धोलो जॉज गुडियों को सुला रहा है जॉज बच्चो को सुला क्यों रहे हो के लिए चाय पाटी है जॉज को गुडियों को सुलाना अच्छा लगता है बच्चो, जल्दी से सीडियों से नीचे आजाओ, वरना तुमें केक नहीं मिलेगा. जॉर्ज सुन नहीं रहा, वो गुडियों को सुलाने में बिजी है. जोज, अगर तुम्हें मेरी गुडियों के घर से खेलना है, तो तुम्हें चाय पाटी में मेरी मदद करनी होगी ये लो जोज, तुम इसमें पानी भर के ले आओ बच्चो, अभी नीचे आ सकते हो मामी हमारे है जोज टीपोट में पानी भर रहा है जोज को बेसिन में मकड़ी मिली है जोज को मकड़ी से दोस्ती करनी है जोज को मकड़ी पसंद है मकड़ी को भी जोज पसंद है पेपा को चाय पाटी करना बहुत पसंद है सारे चॉकलेट बिस्किट्स कहा है डाडी? मैंने कल बहुत सारे देखे थे ओ मुझे माफ कर दो मामी शायद मैं खा गया हूँ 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 शरारती डाड़ी जॉज मकडी को बेड़ पर सुला रहा है गूद नाइट जॉज तुम क्या कर रहे हो तुम्हें चाय पाटी में मेरे मदद करनी है बचाओ, बचाओ डैड़ी, मेरे कमरे में एक मकडी है हुँँघ करा प्लीज डैड़ी, उसे बाहर निकालिए ठरने की सरूरत नहीं है हिलो जोर्ज, क्या तुम्ने स्पाइडर को देखा प्लीज डैड़ी, उसे निकालिए, वो बहर दरावना है टरने की ज़रूरत नहीं है पेपा, स्पाइडर्स बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं और वो कुछ नहीं करते, फिर भी चिंदा मत करो, टैड़ी से बेटरूम से बाहर ले जाएंगे, वो, ये तो काफी बड़ा लग रहा है, मैं ममी को बुला कर लाता हूँ, ममे पेग, हेलो, मिस्टर स्कीनी लेग्स, पेपा थोड़ी बहादूर हो गई है, उसे मेरे गुड़ियों के घर में अच्छा लग रहा है, हेलो, बच्चो, सुना है कि तुम्हें एक छोटा सा स्पाइडर मिला है, मैं उसे कमरे से बाहर निकालती हूँ, फिर तुम दोनों खेल सकते हो, मामी, उसका नाम है मिस्टर स्कीनी लेग्स, मिस्टर स्कीनी लेग्स तो काफी बड़े हैं ना, पेपा और जोज को मकडी पसंद है, जोज मकडी को सुला रहा है, नहीं जोज, उसे चाह चाहिए, उससे अभी सोना नहीं है, क्या आपको भूख लगी है मिस्टर स्कीनी ले मामी, डाडी, बैट जाहिए, अब हम साब मिस्टर स्किनी लेक्स के साथ चाय पिएंगे, चाय किसे चाहिए, मैं लोगी, मुझे भी चाहिए, ये तो बहुत यमी है, पेपा को चाय पाटी करना बहुत पसंद, ये रही आपके चाय मिस्टर स्किनी लेक्स, क्या हुआ, मेरे ये ये पाटी को हलो बोलना है, हेलो डाडी पे, रहने तो पेपा, आप मिस्टर स्किनी लेक्स कोन की चाह चुपीनी है, आपको डर तो नहीं लग रहा है ना डाडी, नहीं, बिलकुल नहीं, इतने नजदिक मतलाव इसे, वाव, पेपा को मिस्टर पत्ले पेर पसंद है, स केम्पिंग, पेपा और उसका परिवार केम्पिंग के लिए जा रहे हैं, उठे केम्पिंग बहुत पसंद है, हम पहच के, हुरे, हुरे, पेपा, जार्च, ये टेंट, मैं छोटा था तब से मेरे पास है, डाडी, आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे, चिंता मत कर पेपपा, मैं कैम्पिंग में एक्सपर्ट हूँ, मामे पेग, लकडियो पर टेंट लगाओ प्लीज, देखा तुमने, कितना आसान है, क्या ये खोंटे किसे काम के है, वेलकुल, मैं पेग्स के बारे में तो भूल ही गया, पेग्स के सहारे, टेंट खड़ा हो गया, हो गया, ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है, जब मैं छोटा था तो ये बहुत बढ़ा था, लेकिन आप ये छोटा क्यू लग रहा है, जोकि तब आप बच्चे थे, और अब आप बड़े हो गए हो डाड़ी पेग, और आपका पेट सबसे बढ़ा हो गया है, हो, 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 मैं लकडिया उठाओंगे और तुमेने पकड़ लेना, लकडिया इकठा करने में मज़ा रहा है, बहुत अच्छे, इतनी काफी है, बहुत अच्छा कैमफायर है, अब जलाते हैं, ये रही माचिस, हमें माचिस की जरुएत नहीं है, टारी, माचिस के बगर कैसे जलाओगे मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ, दो लकडियों को एक दूसरे पर घिस कर, डाडी पिक कैमफायर जलाने के लिए दो लकडिया एक दूसरे पर घिस रहे हैं, आग कहा है डाडी, थोड़ा सबर करो, देखा कितना असान है, अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सक लगते हैं, प्रकृति के आवजे सुनाए दे रहे हैं, यह कैसी आवाज है, यह कीडों की चीची आवाज है, यह किसकी आवाज थी, वो उल्लू है, देखो, वहाँ पर, वाँ, और यह कैसी आवाज है, ओ, मुझे समझ नहीं आ रहा, यह डारी के पेट की आवाज है, मेरे पेट की आवाज प्रकृती की सब अच्छी आवाज है इसका मतलब खाने का वक्त हो गया मुझे टमाटर सुब बहुत पसंद है मुझे भी और अब सुनो डाडी पिक की एक और आवाज क्या चलो बच्चो टेंट के अंदर अब सोते हैं हम सब इस में कैसे जा पाएंगे ये तो बहुत चोटा सा है सब ठीक है जाओ तो अंदर चलो मामे पीग थोड़ी जगा दो मुझे डाडी आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं कोई बात नहीं वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है सबको गुड़णाइट पैपर जॉज टेंट में सो रहे हैं और डाडी पिग बाहर सो रहे हैं तारों के नीचे मुझे कैम्पिंग बहुत पसंद है खुली हवा में तारों के नीचे सोना शायद यह आइडिया कुछ खास नहीं था सुबा हो गई है डाडी टेंक में बहुत अच्छा लगा बहुत मजा आया ओ डाडी कहा है डाडी पिक चले गए बेचारी डाडी पिक बारिश की वज़े से उन्हें ठंड लग रही होगी अब कहा है वो यह कैसी आवाज है यह तो खराटो की आवाज लग रही है डाडी पिक क्या हुआ डाडी अब ठीक है हाँ बिल्कुल ठीक हो मुझे क्या होगा कैम्पिंग में तो मैं एक्सपर्ट हूँ मैं गारी में आकर सो गया पुद्द डाडी पिक मुझे कैम्पिंग बहुत पसंद है स्नो आज पेपा जोज बहुत खुश है बाहर बर्फ गिर रही है मामी क्या हम बाहर बर्फ में खेल सकते हैं हां पर बाहर बहुत थंड है तो गर्म कपड़े पहन कर जाओ अपनी कैप्स स्कार्फ और गलफ्स भी पहन कर जाना बाहर बहुत थंड है पेपार जोज को कैप्स स्कार्फ और गलफ्स पहनने होंगे चलो जोज पेपार जोज बर्फ में पेरों के निशान बना रहे हैं पेपार जोज को बर्फ में पेरों के निशान बनाना बहुत पसंद है ओ ये क्या इसमें हसने वाली क्या बात है जोज चलो बर्फ के गोले बनाते हैं पेपा ने एक स्नोबॉल बनाया है पेपा और जोज को बहुत मज़ा आ रहा है वापस आ जाओ जोज के बच्चे हुआ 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 हाहा हुआ हुआ हाह ओ हो लगता है कि खेल थोड़ा ज्यादा रफ हो गया स्वारी जोज जोज चलो सनोमैन बनाते हैं पेपा और जोज एक सनोमैन बना रहे हैं पहले उन्होंने उसका शरीर बनाया जोज ये सनोमैन का शरीर है अब वो सनोमैन का सिर बनाएंगे अब इसे चाहिए हाथ, आँख और एक मूँ जॉर्ज को स्नो मैन के हाथों के लिए लकडिया मिली है पेपा को स्नो मैन की आँखों के लिए और मुग के लिए पत्थर मिले है ये इसका चहरा है अब स्नो मैन को नाग की जरूरत है स्नो मैन की नाग बनाने के लिए पेपा गाजर लेकर आई स्नो मैन बहुत खुश लग रहा है पर शायद उसे थोड़ी ठंड लग रही है स्नो मैन को ठंड लग रही है उसे कपड़े चाहिए स्नो मैन को गर्मी दिलाने के लिए जॉर्ज को कुछ कपड़े मिले है स्नो मैन ने पहनी अपनी क्याप, स्काफ और गलव्ज ममी, डाडी, आई और देखिये! ममी ने पहनी है अपनी टोपी, स्काफ और गलव्ज. मैंने आज से पहले इस से अच्छा स्नोमैन कभी नहीं देखा. डाडी पिक को ठंड लग रही है. उन्होंने अपनी काप, स्काफ और गलव्ज नहीं पहने. जादी, आपने अपनी कैप, स्काफ और गलव्स क्यों नहीं पहने? मुझे पता नहीं वो कहा है, कहीं मिल ही नहीं रहे शायद मुझे पता है कि जादी की कैप, स्काफ और गलव्स कहा है जादी की कैप, स्काफ और गलव्स स्नो मैन ने पहने है ओ म्यूसिकल इंस्ट्रुमेंट्स ममी और डैडी पेग घर की सफाई कर रहे हैं ममी पेग और मुझे अटारी में से पुराना बॉक्स मिला है कोई बता सकता है इसके अंदर क्या है नई इसमें भरे हैं म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट्स वाव ये थोड़े पुराने और धूल भरे हैं ये वाइलन है जब मैं छोटी थी इसे बजाती थी ममी क्या आप ये वाइलन बजा सकती हैं मैंने इसे बहुत समय से नहीं बजाया प्लीज ममी प्लीज इसे बजाये उमीद है मैं नहीं भूली ममी क्या मैं भी वाइलन बजाओ इसे ऐसे पकड़ो ठीक है ममी ओ डियर मुझे नहीं लगता इसमें से ऐसी आवाज आनी चाहिए जॉर्ज भी बजाना चाहता है इसे ऐसे पकड़ो जॉर्ज एं ये आवाज भी ठीक नहीं लगती है वाइलन बजाना बहुत मुशकेल है पेपा लगता है तुम हख्या डाडि यह आवास ड्रम बजाना अच्छा लगता है को बहात अच्छे इसकी आवास बहात अच्छी है कि यह ड्याडी पेक का पुराना अकोडियन है मैं यह ममी पेक के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिले थे ओ डैडि पिग मुझे ये धुन याद है तुम बजाओगे जोर्च काफी मुश्किल है जोर्च ये अक्रोडियन बजाना उतना ही मुश्किल है जीतना की मेरा ड्रॉम ठीक है जोर्च शाह जॉर्ज अकॉरियन बजाने के लिए अभी थोड़ा चोटा है टाड़ी इस बॉक्स में और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स है बस ये हॉन क्या मैं बजाओ तुम्हें इसे बहुत जोर से बजाना होगा इसकी आवाज ठीक नहीं लगती ये बिल्कुल नहीं बच्टा मुझे लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ इसकी आवाज सच में अच्छी नहीं है शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह है ये आवाज भी अच्छी नहीं है पेपा ठीक कहती है यह बिलकुल नहीं बजता कोई बात नहीं डाडी पेग आप सिर्फ अकॉडियन बजाओ आप इसे बहुत अच्छा बजाते हो ठीक है मैं इसे अच्छा बजाता हूं यह तो मैं खुद ही कह रहा हूं और मैं अपना वाइलन बजाओंगी और मैं ड्रम जाती है एव यह पेग अकॉडियन बजाते हैं लेकिन जोज कॉन ससे निस्ट्रूमेन बजाएगा अ कुग कॉच जोर्ज हॉन बजा रहा है ममी इसे नहीं बजा सकी ट्यारी इसे नहीं बजा सके और मैं भी इसे नहीं बजा सकी लेकिन जोर्ज इसे बजा सकता है प्लेग रूप पैपा और जॉर्ज प्लेग रूप में जा रहे हैं ये जॉर्ज का पहला दिन है जॉर्ज क्या तुम्हें प्लेग रूप में जाना अच्छा लग रहा है तैडी मुझे लगता है जॉर्ज अभी प्लेग रूप के लिए बहुत चोटा है वो ठीक रहेगा पैपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसौर वहां उसके साथ रहोगे ये लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ नहीं चाहती हूं ना कि जॉर्ज और उसके डाइनसौर से अधिया पैपा जॉर्ज के साथ प्लेगरूप में जाना नहीं चाहती हूं हम पहुंच गए तैडी आपको यकीन है जॉर्ज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है बाई बाई मैडम गजैल प्लेगरूप के बच्चों की देख भाल करती है हेलो यह है मेरा छोटा भाई जॉर्ज हलो जॉर्ज काश मेरा भी एक जॉर्ज ऐसा छोटा भाई होता सेच में हेलो मैं हू डानी डॉग क्या यह डाइनोसार है यह सिर्फ ए खिलोना डाइनोसार है सच में टरावना है यह शांदार है जॉर्ज मेरा भाई है और वह कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जॉर्ज पर गर्व है की चलो हम जोड़ को बताते हैं की तस्वीरे कैसे बनती है जोड़ की पेंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायोड तुम उनके मेंद कर सकती हो हां मुझे बहुत अच्छी आति है मैं इसे दिखाओंगे फूल कैसे पेंट करना है जोड़श आज मैं तुमनेंझाओंगी फ नहीं जॉज ये रंग सही नहीं है अब तुम पूल की पत्तियों को पेंट करो जॉज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडी और पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जॉज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जॉज ने पेंट किया है एक डाइनसौर ये रहा डाइनसौर शांदार जॉज और पेपा की तस्वीरों को दिवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्व होना चाहिए हां मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लेने आ गए हैं क्या जॉज फिर से आ सकता है हां और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जॉज एक और डाइनसौर की थस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसौर कैसे पेंट करते हैं शांदार हां शांदार शांदार तब यह ठीक नहीं ममी और डाडी पिग ने अभी अभी पेपा और जॉज के लिए नाश्ता बनाया है नाश्ता तयार है पेपा के चहरे पर लाल दाने निकलाए हैं मामी मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो मैं डॉक्टर ब्राउन बेर को बुलाता हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूँ पेपा की तब्यट ठीक नहीं है, उसके चेहरे पर लाल दाने निकल आए है पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेर आए है हेलो बेटा पेपा, कैसी तब्यद है तुम्हारी? मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने की कोई ज़रूरत नहीं, पेपा को तो सर्फ रैशेज आए है मुझे दवाई की ज़रूरत है रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे, पर अगर तुम चाहती हो, तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूँ हाँ, दीजिये ना इसका स्वाद शाय अंधे तुम्हें पसंद आए चलो अब मुझ खोलो याँ, गंदी और कडवी बड़ी ही बहादुन लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली पेपा को आराम करना चाहिए, उसकी तबियत के बारे में मैं बाद में फोन करके पूछूंगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं हाँ, हाँ, ज़रूर आ सकते हैं, ये रैशिस फैलेंगी नहीं गुडबाई बाई बाई डॉक्टर ब्राउन बेर मामी क्या मैं उठ सकती हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है कि तुम्हें कुछ देर आराम करना है पेपा पर ये कितना बोरिंग है डॉक्टर ने ये भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते हैं पेपा सूजी से बात करना चाहती है पेपा मेरी तब्याश ठीक नहीं है मेरी जहरे पर रैश है डॉक्टर आये थे क्या हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेर आये थे, उन्होंने कहा मेरी तबियत ठीक नहीं है, पर मैं बहुत बहादुर हूँ, तो तुम सचमुझ बीमार हो, हाँ, हाँ, मैं जूट नहीं बोल रही, मुझे बिस्दर में ही रहना है, डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे एक बहुत ही कंदी और कड़वी दवाए दी थी, मैं तुम्हें देखने आ रही हूँ, मैं नर्स वाले कपड़े पहन कर आती हूँ, सूजी शीप पेपा से मिलने आई है, सूजी अपने नर्स वाले कपड़े पहने है, टानी डॉग और रबैका राबिट भी साथना आए है, हेलो पेपा, हेलो, तुम कैसी हो पेपा, मेरी तब्या ठीक नहीं है, सूजी, मुझे बिस्दर पर लेटे रहना है, तुम्हें ठी का जूस ला सकती हो, ठीक है, लगता है कि पेपा को बड़ा मजा रहा है, तैंक यू सूजी, अभी कुछ ठीक लग रहा है, थोड़ा सा, टानी, मेरी ममी से पूछो, क्या मैं आइस क्रीम खा सकती हूँ, और रिबेका, क्या तुम बगीचे से मेरे लिए, फूल ला सकती हो, पेपा ठीक हुई या नहीं, ये देखने के लिए डॉक्टर ब्राउन बेर आए है, अरे वा, नर्स तो पहले से ही पहुच गई, तो बताओ, मरीज कैसा है, मैं असली नर्स नहीं हूँ, मैं तो बस ऐसी ही, अच्छा जी, तो क्या मैं उसे देख सकता हूँ, हाँ प्लीज, हरे वा, रैशिस गायब हो गए है, तुम तब बिलकुल ठीक हो गई, क्या मैं थोड़ी भी बिमार नहीं हूँ, अब कैसा लग रहा है, मुझे लगता है, और थोड़ी देर लेटे रहना चाहिए, मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है, कौन आएगा मेरे स जालत, में, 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 में भी, अरे यह क्या, तुम तो बिलकुल ठीक हो गई, तैक है फितनिक, एह यह एक बड़ा प्यारा सा सुहाना दिन है, पैपारोस का परिवार पिकनिक के लिए जादा है, शुक्या बैंकेट हम कुछ भूल तो नहीं रहे हैं अम्हें सिर्फ मजाग कर रहा था मम्मी का घर का बनाया स्ट्रॉबरी के यहां है सब तैयार तो फिर चलो ये हमारी पिकनिक के लिए बहुत सही जगह है बहर अच्छा लगता है हमें थोड़ा दोड़ना चाहिए और थोड़ी कस्रत करनी चाहिए मैं तो खाना चाहती हूं और सोना चाहती हूं और दोड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहती मुझे लगता डारी को थोड़ना चाहिए उनका पेट बहुत बड़ा है पर मेरा पेट बड़ा नहीं है लेकिन मैं बाद में थोड़ी कस्रत करूंगा चाहे कोई और करे ना करे चलू खाते है अच्छा आइडिया है ममी पिक मुझे बहुत भूक लगी है मुझे बहुत नीद आ रही है मुझे लगा था तुम थोड़ा दोड़ोगी जाड़ी पिक बाद में देखो वहां ताला में बतक है ममी क्या हम बतकों को खिला सकते हैं हाँ तुम उन्हें ब्रेट कहला सकती हो पैपा और जोज को बतकों को खिलाना अच्छा लगदा है मामी मुझे लगता है उन्हें थोड़ा और चाहिए पैपा वो आखरी ब्रेड थी और उन्होंने काफी खा लिया है मुझे माफ कीजिए हमारे पास और ब्रेड नहीं है बतकों को और खाना चाहिए लगता है डाड़ी पिग ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है अब तुम यहाँ क्यों आई पैपा ने तुम्हें बताया ना यहां और ब्रेड नहीं है ममी हमारे पास स्ट्रोबेरी केक है ठीक है अगर केक बच किया तो तुम उन्हें खिला सकती हो ममी पिग का खका बनाया स्ट्रॉबरी केक सब को पसंद आया एक मक्खी मुझे मक्खियों से चड़ है शू चड़ने की क्या बात है ममी पिग ये सिर्फ एक मक्खी ही तो है चलो जाओ मक्खी बिल्कुल हिलना मत ममी पिग ये उड़ जाएगी देखा तुमने तुम्हे कहा ता बस हिलना मत अरे चली जाओ ये बचाओ वोई इसे भगाओ भगाओ इसे उम्मीदे मक्खी डाडी को काटेगी नहीं दूर हटो छोटी सी मक्खी नहीं डाडी मक्खी से बहुत ज्यादा तेज भाग रहे हैं इसके पहले के मक्खी वापस आजाए हमें केक खा लेना चाहिए ओ नहीं हम बत्तकों के लिए बचाना तो भोले गए मेरे ख्याल से वो चली गई है आपनी कहा तो था कि आप दोड़ेंगे और कसरत करेंगे डाडी पिग लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया अच्छा हुआ मैंने अपना स्ट्रॉबरी केक किसी तरह से बचा लिया रुकिए डैरी हमने बचा हुआ केक बत्तकों को खिलाने का वादा किया है ओ तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है चलो डैरी को शुक्रिया कहो तुम्हारा स्वागत है घर जाने का समय हो गया बत्तकों को गुडबाय कहो बाई बाई बत्तक तुमसे फिर मिलेंगे यह दोसे लुड़से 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 डैडी पिक चश्मा पहनते हैं, उन्हें साफ देखने के लिए चश्मा पहनना पड़ता है, जब डैडी पिक चश्मा पहनते हैं, तो उन्हें सब कुछ साफ दिखता है, लेकिन जब डैडी पिक चश्मा उतार देते हैं, तो उन्हें चीजें साफ नहीं दिखती है, सब कुछ हलका और धूंदा दिखता है, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि डैडी पिक को पता हो कि उन्हें का चश्मा कहाँ है, कभी-कभी डैडी पिक अपना चश्मा खो देते हैं, पैपा, जॉर्ज, क्या तुमने डैडी पिक का चश्मा देखा है, उन्हें वो कहीं नहीं मिल रहा, नहीं ममी, पैपा और जॉर्ज नहीं जानते कि डैडी पिक का चश्मा कहाँ है, ओ डियर, डैडी पिक उसके बिना कुछ नहीं देख पाते हैं, और फिर वो चिर्चिरे हो जाते हैं, बिना अपना चश्मा पेहने, डैडी पिक अपना अख़बार नहीं पढ़ सकते, ये बहुत अजीब है, मैं कुछ नहीं देख सकता, किसी ने तो मेरा चश्मा कहीं रखा होगा, क्या आपको याद है आपने उन्हें आखरी बार कहा रखा था, जब मैं वो नहीं पेहनता, तो हमेशा उसे अपनी जेब में रखता हूँ, लेकिन अब वो वहाँ नहीं है, डैडी, क्या हम चश्मा ढूनने में आपके मदद करें, अच्छा आइडिया है, अगर उसे ढून लोगी तो डैडी चिरचड़ाना बंद कर देंगे, मैं चिरचड़ा नहीं रहा हूँ, पेपा और जोर्ज डैडी का चश्मा ढून रहे हैं, पेपा अख़बार के नीचे देखती है, लेकिन डैडे पे का चश्मा वहाँ नहीं है, जोर्ज टीवी के ओपर देखता है, ले पेपा और जॉर्ज मम्मी और डैडी पिक के बेडरूम में डून रहे हैं जॉर्ज ध्यान से किसी चीज से टक्रा मच जाना ये कोई मजाग नहीं है पेपा तर्की के नीचे देखती है लेकिन डैडी पिक का चश्मा वहां भी नहीं है जॉर्ज डैडी के स्लेपर्स में देखता है लेकिन चश्मा वहां भी नहीं है जलो बाथरूम में देखते हैं पेपा और जॉर्ज बाथरूम में डून रहे हैं चश्मा टब में नहीं है चश्मा टॉलेट में भी नहीं है यह बहुत मुश्किल है पैपा और जॉर्ज को डैडी पी का चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है हमने सब जगे देखा लेकिन हमें डैडी का चश्मा नहीं मिला ओ डियर अब हम क्या करें लगता है मुझे उसके बिना ही काम चलाना होगा अगर मैं धीरे चलूँगा तो मैं चीजों से नहीं टक्राऊंगा यह यहां है डैडी का चश्मा डैडी पे आप तब से उसी पर बैठे हुए थे पता नहीं यहां कैसे पहुंचा मैं जानती हूं कैसे आप थोड़े बुलकर तो हैं डैडी पे लेकिन अब आप चिडचड़े तो नहीं हैं मैं चिडचड़ा नहीं रहा था रात हो चुकी है पेपा और जॉज सोने जा रहे हैं गुद नाइट पेपा और जॉज अ मामी डैडी बोलो पेपा मुझे नहीं आ रही है क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे और शायद जॉज को नीद आ रही है और उसे कहानी नहीं सुननी जॉज क्या तुम्हें कहानी सुननी है हाँ बोलो ठेक है मैं तुम्हें सिर्फ एक कहानी सुनाओगा अगर डैडी पिग ने तुम्हें कहानी सुनाई तो प्रामिस करो कि तुम दोनों सो जाओगे हम प्रामिस करते हैं तो आज में तुम्हें स्लीपी प्रिंसिस की कहानी सुनाओगा क्या येक अच्छी कहानी है? लगता है बोरिंग है. बोर्itting नहीं, बलकि बहुत अच्छी है. क्या उसमेे एक छोटी सी राजकुमारी है? पेपा, अगर तुम बाती करती रहोगी, तो डारी पिक कहानी कैसे सुनाएंगे? SORRY मामी. क्या कहानी में एक छोटी सी राजकुमारी है डाडी हाँ, कहानी में एक छोटी राजकुमारी है एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी और उसे कहते थे स्लीपी प्रिंसेस टाड़ी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये मैं बाद में बताऊंगा. क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? आ, बहुत सुन्दर. उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था. ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ. उस महल में और कौन-कौन रहता था? अब, वहाँ अब... उस महल में रहते थे एक चोटा सा प्रिंस, क्वीन ममी, और केंग डाड़ी. बिल्कुल, वो सभी साथ रहते थे. क्या केंग डाड़ी का भी पेंट बढ़ा था? बिल्कुल नहीं, वो तो हैंसम थे, मेरी तरह. और हाँ, वहाँ पर एक ड्रैगन भी था. डाइनसार. डाइनसार? अरे हाँ, वो ड्रैगन नहीं था, वो डाइनसार था. बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसार था. वह वहाँ, वहाँ, वहाँ. वहाँ, शाहिव डाइनसार था था, हैना, डाड़ी पेग? सारी चॉड्च, नहीं, वो डाइनसार बहुत दयालू था. वो सिर्फ खास खाता था. डाड़ी पेग. ओप्स, सारी. मैं पे डाइनसार बन गया. यहाँ, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे? वही तो बता रहा हूँ, वो क्या हुआ, शाम हो गई, तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे पर सबसे ज्यादा मींद स्लीपी प्रिंसेस को आई पैपा, नेंग आ रही है नहीं डाडी, मुझे बिल्कुल नेंग नहीं आ रही पर किसी को आ गई है जोर्ज, उठो भी, कहानी कहान सुनना है कि नहीं पैपा को तो नेंग नहीं आ रही होगी, पर स्लीपी प्रिंसेस सू गई थी सारा दिन आइने में देखकर वो पूरी थरा से ठक गई थी चलो तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हूँ गुट नाइट और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नीन सू गई कहानी के लिए थैंक यू किंग डाडी और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बढ़ा मजा आया दादा पिक की बोट दादा पिक पेपा और जॉज दिन भर नदी पर घूमने जा रहे हैं तुम्हारा स्वागत है प्यारे बच्चों पेपा जॉज चलो लाइफ जाकेट्स पहन लो दादा पिक की बोट पर पेपा और जॉट को लाइफ जैकेट्स पहनने ही पड़ते हैं पता है बच्चों इस बोट का क्याप्टन मैं हूँ आई आई कैप्टन आई आई कैप्टन जब क्याप्टन दादा तुम सब को कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए बेवकूफी छोड़ कर कैप्टन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते बेलकुल नहीं कैप्टन दादा जोर्ज जंडा लहरा आओ पेपा बेल बजाओ आई आई कैप्टन दादी पिग वील सम्हा लो आई आई कैप्टन चलो चलते हैं तेज़ चलो शायद आपको थोड़ा दीरी चलाना चाहिए तुमने सही कहा दादी पिग मुझे अपना सारा पेट्रोल खातम नहीं करना है दादा पिग तेज़ चलिये ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज़ जाएंगे देखिए एक और बोट यह धादा डॉग वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएं कैसे हो डानी और दादा डॉग ऑहो कैसे हो दादा पिग हलो डानी हलो पेपा दादा डोग दादा पिक के बेस्ट फ्रेंड है यखिन नहीं हो रहा है चिawan आपहुति वह इन दादा-डोग वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है यह पुरानी बोट उम्हारी जंग लगी बालते से ज्यादा तेज चलती है डादा पिक अच्छा, तो चलो समुद्री डॉग, रेस लगा कर देखते हैं हारने के लिए तयार हो जाओ, पाने पिग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा आपने पेले उने समुद्री डॉग का दादा, आपको सॉरी बोलना चाहिए अगर उसते पहले सॉरी बोला तो बोलूगा दादा, अपने दोस दादा पिग को सॉरी बोलिये, वो आपके बेस फ्रेंड है ना वो पानी पिग है और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुद्री डॉग, अगले ब्रिज तक रेस लगाते हैं तो चलो तीन तक गिनते हैं एक, दो, तिर तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़के दिखाओ पाने पिग्ग समुद्री डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं पड़ सकते है जीत कया ओ ये क्या, दादा पिक की बोट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की, कैप्टन दादा शाद मेने कुछ जाधा ही तेज चला दी हम वापस घर केसे जाएंगे वो देखिये, दादा डॉग दादा डॉग हमें खीच कर वापस ले जाएंगे नहीं मुझे उस समुद्री डॉग स अपनी बोट को नहीं खचवाना मैने उस पानी पिक को खीचने के लिए पूछा भी नहीं क्या आप दोनों कभी बड़े होंगे दादा पिक, अब दादा डॉग को सौरी बोलिये मुझे माफ करना कि मैने तुम्हें समुद्री डॉग कहा दादा, दादा पिक को सौरी बोलिये ना मुझे माफ कर दो मैने तुम्हें पानी पिक कहा बहुत अच्छे, दादा डॉग, क्या आप हमें खीच कर घर तक ली जाएंगे और ये करने में मुझे बहुत ही खुशी होगी मैडम इसे पकड़ो, क्याप्चन आल राइट, स्केपा दादा डॉग, दादा पिक के बेस्ट फ्रेंट है दादा डॉग, दादा पिक की बोट को खीच कर घर ले जा रही है सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि मैं रेस चीट गया दादा पिक? शहरारती दादा पिक स्केपा, बेल बचाओ आय-ाय, कैप्टेन पेपा और जॉज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए है दादी पिक, दादी एग हलो, मेरे प्यारे बच्चो खाने के लिए बगीचे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक, जय देगी हलो, पेपा, जॉज ये है दादा पिक का सबजियों का बगीचा ये सारी सबजियां उन्होंने खोद उगाई है ये क्या है एक डाइनोसौर चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजयां चुनते हैं पेपा, तुम्हे टमाटर पसंद है? जी दादा पे जोर्ज, क्या तुम्हे टमाटर पसंद है? नग जोर्ज को टमाटर पसंद नहीं है ओहु तुम्हे शलाद के पत्ते पसंद है? जी दादा पे जोर्ज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जॉर्ज, तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है? चोकलेट कैक भुट तु जॉर्ज, चोकलेट केक कोई सब्जी थोड़ी है सब्जियों का जब अच्छा सलाट बन जाए, तब शायद जॉर्ज को वो पसंद आएंगी वाँ, बढ़िया टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से दूना होगा पैपा और जॉर्ज, दादी पिग की सब्जिया धोने में मदब कर रही है पस अब दूना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाट पत्ते और खीरे का सलाट बनाया दादा पिग, सब को लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है और ये रहा सलाट दादा की टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जॉज ने अपना पिज़ा खाया पर जॉज को टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा पसंद नहीं ओ जॉज, क्या तुम्हें सलाट पसंद नहीं? नहीं जॉज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो याक जॉज, ये खीरा है दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलाट पत्ते का एक टुकड़ा खालो बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं, जॉज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जॉज जॉज को डाइनसौर बहुत पसंद है जॉज, टमाटर, सलात पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश, जॉज थोड़ा और लोगे, जॉज बर गया जॉज, क्या तुम और टमाटर, सलात पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जॉज का पेट भर गया है जॉज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते जॉज, और कुछ भी नहीं खा सकता ओ, तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्खुर नहीं खाना जाते चॉकलेट केक वावाव, लगता है जॉर्ज को दोबारा भूक लग गई तर्टूथ फैरी पेपा और जॉर्ज अपना फेवरिट खाना खा रहे हैं नूडिनेज कितना शोर मचा रहे हो खतब हुआ अब हमें थड़ी शान्ती मिलेगी यह क्या है? यह दाथ है यह कहां से आया? पेपा, तुम्हें जाकर आएने में देखना चाहिए यह तो मेरा दाथ है यह कैसे गिर गया? फिक्र मत करो पेपा, यह दूद का दाथ है वो तो गिरते ही है नया दाथ आज आएगा ना ममी हाँ, जरूर आएगा पेपा इसका यह मतलब है कि आज टूद फैरी तुमसे मिलने आएगी टूद फैरी? हाँ, टूद फैरी अगर तुम अपना दाथ तक यह के नीचे रखोगी तो टूद फैरी आएगी टूथ फेरी तुम्हारा दांट लेकर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फेरी बनूंगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तुम क्या बनूगे जोर्ज? टाइनसोर एक टाइनसोर? जल्डी करो जोर्ज, सोने का वक्त है, नहीं तो हम टूथ फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जोर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रही हो? मैं अपना दांट प्रश कर रही हूँ ताकि टूथ फेरी के लिए उच्छा और साफ हो पेपा जल्ड से जल्ड सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांट तक्ये के नीचे रखती है टूथ फेरी के लिए गुद नाइट पेपा और जोर्ज गुद नाइट मामी गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्छो जोर्ज मैं तो सोंगी नही चलो हम दोनों पूरी राद जाकते हैं और टूथ फेरी से मिलते हैं यह टूथ फेरी कहब आएगी तूथ फेरी को आने में काफी देरी हो रही है कहां है वो टूथ फेरी वो आवाज कैसी थी? क्या वो टूथ फेरी थे? जोर्ज, क्या तुमने कुछ सुना? ओ जोर्ज ओ यह वाज तो जोर्ज के खराटों की है वो इतना ठका हुआ था कि सो गया जोर्ज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता पर मैं जग सकती हूँ मैं जाकते रहूंगी और टूथ फेरी को देखूंगी मैं नहीं सोने वाली हूँ अखिरकार टूथ फेरी आ ही गई लेकिन पेपा सोई हुई है हला पेपा क्या तुम्हारे दाथ के बदले में तुम्हें ये सिका चाहिए कितना अच्छा और साफ दाथ है तेंक यू पेपा गुद नैट पेपा जोज अच्छाओ सुबा हो गई क्या मैं सोई नहीं थी क्या टूथ फेरी आई थी नहीं आई चलो तक्ये के नीचे देखते हैं देखो पेपा टूथ फेरी आई थी और उसने तुम्हारे लिए गोल्ड कोईन रखा हुदे तुम सो गई थी है ना शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी लेकिन अगली बार में जगी रहोंगी और टूथ फेरी से जरूर मिलोंगी यह चमकता हुआ एक सो नहरा दिन है पेपा और उसका परिवार पार्क में है वो एक पतंग उड़ाने वाले हैं पहले जॉर्ज पतंग उड़ाएगा जॉर्ज बहुत तेज दोड़ता है लेकिन उसकी पतंग नहीं उड़ती जॉर्ज तुम सब कलत कर रहे हो तुम बहुत तेज नहीं दोड़े अब मेरी बारी है पेपा बहुत तेज दोड़ती है लेकिन पतंग अभी भी नहीं उड़ी बाहर हवा नहीं है तो पतंग नहीं उड़ेगी चाहे तुम कितना भी तेज दोड़ लो जब तक थोड़ी हवा ना चले हम सब को इंतिजार करना होगा देखो हवा चल रही है अब जबकि हवा चल रही है तो पतंग उड़ सकती है अब हवा काफी तेज है अब हवा कुछ ज्यादा ही तेज है शुक्रिया टैरी टैरी पेग पतंग उड़ाते हैं और उपर और उपर ऑफ तेटी पेग बहुत अच्छी पतंग उड़ाते हैं वाव मैं इन चीजों में थोड़ा माहिर हूँ उन पेड़ों से बचो तुम्हारी पतंग उनमें भच सकती है चिंता मत करो मुझे मालूम है क्या करना है पतंग एक पेड़ में अठक गई ओ नहीं है चिंता मत करो जोज डाड़ी पतंग पो नीचे उतार लेंगे थ्यां से वहां एक बड़ा मिट्टी का गठा है पैपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में कूदना अच्छा लगता है मैं नहीं चाहती तुम मिट्टी में गंदे हो जाओ पीछे रहो बच्चो जरा ध्यान से डाड़ी पेग मैं जानता हूं मैं क्या कर रहा हूं जरा ध्यान से बस थोड़ा सो और डाड़ी डाड़ी पेग तुम इस टहनी से काफी ज्यादा भारी हो रहने दो मैं जानता हूं मैं इसे कितना भारी हूं डाड़ी पिग ने पतंग को उतार लिया सबके सब मिट्टी में सन गए यह तो सिर्फ मिट्टी है अच्छा हुआ डाड़ी पिग को कोई चोट नहीं आई और पतंग पेड़ से निकल आई मामी अब हम गंदे हो गए हैं तो क्या हम मिट्टी में कूद सकते हैं हाँ ठीक तो है अब तुम इससे ज्यादा गंदे तो हो नहीं सकते और मुझे लगता है धुलाई का काम डाड़ी करने वाले हैं पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूदना अ ममी और डैडी को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है सभी को गढ़ों में कूदना अच्छा लगता है गढ़ों में ऊपर नीचे कूदने में उतना ही मज़ा है जितना पतंग उडाने में ट्रेजर हंट दादा और दादी पिग पेपा और जॉर्ज के लिए ट्रेजर हंट बना रही है दादी पिग ट्रेजर का मैप बना रही है दादा पिग बगीचे में ट्रेजर को छुपाने के लिए जगा खोद रहे है दादा पिग आपका काम हो गया पेपार जोज आती होंगे परिशान होने की जरूरत नहीं, दादी पेग पेपार उसका परिवार आ गया है जल्दी करो दादा पेग, वो आ गये बस हो ही गया दादा पेग ने बिल्कुल वक्त पर काम खत्म कर दिया दादी पेग, हम आ गये हलो, मेरे प्यारे बच्चो, दादा पेग, दादा थी ओ, कैसे हो, मेरे प्यारे बच्चो पेपा, जोज, तुम्हारे लिए ट्रेशर हंट बनाया है बगीचे में ही कहीं, छुपा हुआ है खजाना वाओ, खजाना, कहा है वो वो तो तुम्हें ढूनना होगा यह रहा खजाने तक जाने का नक्षा और जोज मेरा पाइरिट हैट पहन सकता है ओ, हलो, कैप्टन जोज यह मैप थोड़ा मुश्किल है, तैर्य, आप मदद केजिए क्यों नहीं, पेपा, मुझे मैप पर ना आता है यह थोड़ा मुश्किल है दाटी पेग, आपने नक्षा उल्टा पकड़ा है अच्छा, मुझे भी ऐसे लगा था यह आसान है, लाल क्रॉस दिखाता है, खजानक कहा है लेकिन कार्डन में वो दो सेब के पेड़ कहा है मुझे नहीं पता तुम्हें मदद चाहिए? हाँ, प्लीज पहला क्लू बोटल में है लेकिन बोटल कहां है? मज़े देख गई पेपा ने पहला क्लू ढूण लिया है बोटल में मेसेज है देखिये, ये रही बोटल शाबबाश पेपा देखते हैं मेसेज में क्या लिखा है ओ, ये तो एक पाइरेट का मेसेज है इस समुद्री डगों की राइटिंग बहुत ही खराब है नहीं नहीं पारेट की लिखावट बहुत अच्छी है नहीं मैं तो कुछ भी नहीं पड़ पा रही हूं पारेट ने लिखा है निशानों का पीछा करो निशान का पीछा करो जोज को दूसरा क्लू मिला है कुछ एरो देखो जोज एक चावी पेपा को अगला क्लू मिला है एक चावी बहुत अच्छ है पेपा अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ढूनना है जो इससे खुलेगा लेकिन यहां और कोई क्लू नहीं है तुम्हें नक्षे को ठीक से देखना चाहिए देखो पेपा नक्षे में दो सेप के पेड़ भी है यहां एक सेप का पेड़ है और यह रहा दूसरा सेप का पेड़ इसका मतलब खजाना यहां है तो चलो देखते हैं ओ नहीं यहां पर तो कुछ भी नहीं है जरा रुको यहां पर कुछ है वाव खजाना वाव बहुत अच्छे मेरे पास इसकी चावी है वाव यकिन नहीं होता सोने के सिक्के ये तो बहुत कीमती होंगे उससे भी ज्यादा ये सोने के सिक्के नहीं है ये तो चौकलेट के सिक्के है और यहां सबके लिए चौकलेट के सिक्के है को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं सभी को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं दादी दादा ये सबसे अच्छे खजाने की खोच थी के एता हैं सबसे अच्छे खेए हैं